Hello, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम फिर से आप लोगों की सेवा में हाजिर हैं छोटे छोटे ऐसे किचन के tips and hacks जिनकी मदद से हम अपने कामों को बेहद ही आसान बना सकते हैं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए हम आप लोगों के साथ में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट kitchen tips share करने जा रहे हैं, जिससे कि हमारे समय की तो बचत होती ही है और हमारे सेहत को भी बहुत ही लाभप्रद होती है। तो चलिए पहली tips हमारी क्या है, मिक्सी की जार तो सभी के घर में होती है। तो क्या होता है, मिक्सी की जार की जो ब्लेड होती है वो चलते चलते इसमें धार कम हो जाती है। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक कटोरी सादा नमक लेंगे, जो नॉर्मली नमक हम खाते हैं। इसको हफ्ते में एक बार तो ज़रूर ही करना चाहिए ताकि हमारी मिक्सी हमेशा अच्छी बनी रहे, ख़राब ना हो जल्दी। तो इसलिए हम इसमें एक बार चला देंगे, ग्राइंड कर देंगे और नमक फिर से हम यूज में ले सकते हैं। तो हमारी मिक्सी की जार सालों साल चलती रहती है, मिक्सी हमारी ख़राब नहीं होती है। तो ये हमारी पहली tips थी। तो चलिए फिर दूसरी tips, और जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगती है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। तो इस तरह से क्या होता है, जैसे हम कोई सामान लेके आते हैं पॉलीथीन में, इसमें गांठ बहुत कटाइट हो जाती है, उसको खोलने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से एक तरफ से पकड़ करके और इसको घुमाते रहेंगे। ये पतली हो जाती है तो बहुत ही आसानी से खुल जाती है। तो ये दिखने लगती है कि कौन सी किधर से है। और ये देखिए, ये एक मिनट में नहीं लगता है, फटाक से खुल जाती है। तो अगर tips अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए अगली tips क्या होती है कि गर्मियों में सभी कोई, हर कोई कॉटन की साड़ी पहनना पसंद करता है, लेकिन इसका जो है संभाल के रखना बहुत ही कठिन होता है, क्योंकि अगर इसको हम सही से नहीं रखेंगे तो इसमें बहुत ही बार बार हमको प्रेस करने की आवश्यकता पड़ती है। तो इसके लिए मैं बहुत ही यूज़फुल tips आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि इसको हम क्या करें। जैसे कि हम धुलते हैं तो इसको हर बार प्रेस की आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए हम इसको इस तरह से फोल्ड करके और इसको हम पहले किसी जैसे बिस्तर के नीचे रख देंगे और इससे ये हमारी बिल्कुल प्रेस की तरह बनी रहेगी तय करके। और अगर हम इस तरह से हैंगर में टांगते हैं तो ये बीच में हमारी कड़ी होती है ना, इस वजह से इसमें ये धारी बन जाती है। तो इसको हम इस तरह से ना फोल्ड करके चार फोल्ड में, सिर्फ सिंगल फोल्ड में इसको हम फोल्ड करेंगे और इसको हम किसी चीज़ के नीचे दबा देंगे। दबाने से क्या होता है कि हमारी साड़ी प्रेस की आवश्यकता बार-बार नहीं पड़ती है और हमारी साड़ी उसी तरह जैसे लगेगी कि हम प्रेस करके पहने हैं, क्योंकि कॉटन की साड़ी गर्म, गर्मियों में तो सभी को यूज करना पसंद आता है। और इसी के साथ में हम अपना पेटीकोट भी लगा देंगे। तो इसके लिए जैसे पहनते हैं कभी-कभी तो ये फूली फूली सी रहती है, उसके लिए बहुत ही यूज़फुल tips है। तो उसके लिए क्या करते हैं हम कि थोड़ा सा सेलो टेप ले लेते हैं और ये दिखता भी नहीं है और हमारी साड़ी बिल्कुल अच्छे से चिपक जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, छोटा सा टुकड़ा सेलो टेप का काट लेंगे और काटने के बाद में पेटीकोट के थोड़े से जो झालर होती है उसके थोड़ा सा ऊपर में हम इसको जगह जगह हम कई जगह थोड़ा सा लगा करके और साड़ी और पेटीकोट को एक में हम चिपका देंगे। इससे हमारी साड़ी जो है ऊपर को उठती नहीं है और हमारी साड़ी बहुत ही अच्छी रहती है। कभी भी आप इस तरह से ट्राई करके देखेंगे तो आपको हमारी ये टिप्स बहुत ही यूजफुल लगेगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे बताना। तो इस तरह से हम लगा देंगे और इसको हम इस तरह से थोड़ा सा दबा देंगे। इससे हमारी साड़ी बहुत ही अच्छी बनी रहती है। पेटीकोट के चारों साइड में लगाना है, मैं थोड़ा सा करके आप लोगों को दिखाई हूँ। तो इस तरह से हम साड़ी को अगर हम यूज में रखेंगे तो हमारी साड़ी कभी ख़राब नहीं होगी और वैसी नई की नई बनी रहेगी। तो अगली टिप्स क्या होती है कि हमारे घर में मखाने और ये मूंगफली के दाने हर किसी को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, क्योंकि औरतों को तो बहुत ही आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें जो है बहुत ही बढ़िया होते हैं मखाने। मैं इसके बारे में आप लोगों को क्या बताऊँ कि इसलिए हम आप लोगों को बता रहे हैं, जैसे रोस्ट करके हम ढेर सारे रख लेते हैं तो डेली का काम हमारा बच जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रख करके और इसमें ये मूंगफली के दाने डाल के और धीरे धीमी आंच पे इसको हम बराबर चलाते हुए पकाएंगे तो हमारे दाने जलेंगे नहीं और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होंगे। क्योंकि अगर हम आँच तेज़ कर देंगे और हमारे ये दिखने में तो पक जाएंगे लेकिन ये अच्छे पकते नहीं हैं, इसलिए हमेशा लो फ्लेम पे तो आप देख सकते हैं ये हम धीरे धीरे पका रहे हैं और इस ये हमारे दाने फटने लगे हैं। अब ये हमारे दाने बिल्कुल पक गए हैं, इनको हम निकाल लेंगे और इनको हम ठंडा कर लेंगे। तो ये रोज़ रोज़ के काम अगर हम एक दिन करके रख लेते हैं तो हमारा जो है समय बहुत बचता है। और इस तरह से हम दूस, दूसरे जो बचे हुए मखाने हैं उनको भी हम लो फ्लेम पे ही धीमी आंच पे इसको चलाते हुए इसको भी रोस्ट करके और हम किस तरह से स्टोर करें कि हमारा ये कम से कम एक महीने तक हमारे दाने और मूंगफली के दाने वैसे ही कड़क बने रहें। उसके लिए मैं बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर के आई हूँ। आप लोग वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। तो इस तरह से इसको भी हम रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको जो है धीमी आंच पे ही करेंगे, क्योंकि इसमें जो है हड्डियों को मजबूत करने की क्षमता होती है। अब इसके हम दानों को अपनी गदेली की सहायता से इसको धीरे धीरे रगड़ देंगे और रगड़ने से क्या होगा, इसके जितना छिलका होगा वो हमारा छिलका बाहर हो जाएगा। इससे हमें जैसे इसको खाने बैठते हैं तो छिलका हटाओ तो कितना भी अच्छे से करो लेकिन फिर भी ये फैल जाता है। इसलिए एक दिन अगर करके रख लेंगे तो हमारा समय बहुत ही बचेगा और हमको दूसरे कामों के लिए फुर्सत मिल जाएगी। तो इस तरह से इसको हम गदेली की सहायता से रगड़ देंगे और सारा छिलका इसका हम हटा देंगे और ये हमारे दाने एकदम फ्रेश हो जाएंगे। अब इनको हम देखिए इस तरह से किसी बड़े बर्तन को ले लें, नहीं तो उसी थाली में इस तरह से करके और इसका सारा छिलका हम निकाल देंगे। निकालने के बाद में इसको हम एयर कंटेनर डब्बे में रख सकते हैं, नहीं तो मैं बहुत ही बढ़िया आप लोगों को बता रही हूँ किस तरह से रखें कि हमारे ये स्टोर करने से ख़राब नहीं होंगे। तो इस तरह से मैं सारा जितना छिलका है वो निकाल लेती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये छोटी छोटी टिप्स ज़रूर पसंद आती हैं।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं, एक भी दाने पे छिलका नहीं बचा है, एक मिनट भी नहीं लगता है, फटाक से निकल जाता है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको जो है हम एक पन्नी लेंगे, क्योंकि डब्बे में रखेंगे लेकिन फिर भी अगर हम इस तरह से स्टोर करेंगे तो हमारे दाने और मखाने के दान जो मखाना है वो सीलेगा नहीं, क्योंकि बारिश आने वाली है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सील सील जाती हैं तो ये जब कड़क होती हैं तभी खाने में अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से हम इसमें एक गांठ लगा देंगे। गांठ लगाने से क्या होगा, जो बाहर की हवा है वो इसके अंदर नहीं प्रवेश होगी, तो हमारे दाने इसी तरह जैसे हम भून के रखेंगे वैसे ही रहेंगे। अब दूसरी पन्नी ले लेंगे, क्योंकि एक पन्नी के अंदर रखने से हो सकता है कहीं से ये सीलने का डर रहेगा। इस तरह से दूसरी पन्नी में भी हम इस तरह से गांठ लगा देंगे और इसको टाइट बाँध देंगे। और बांधने के बाद में इसको हम किसी भी डब्बे के अंदर रख सकते हैं, जिससे कि ये हमारे दाने काफ़ी दिन तक चलते रहें। तो रोज़ इस तरह से करने के बाद हम इसी तरह मखाने भी डबल पन्नी में करके और इसको हम पैक करके किसी डब्बे में रख देंगे। अगर हमारी ये छोटी छोटी tips आप लोगों को पसंद आई हों तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस तरह से आप अपने कामों को करके बहुत ही अपना समय बचा सकते हैं और हमारे अपने समय की बचत करके अपने लिए भी समय निकाल सकते हैं, क्योंकि हम औरतों को समय निकालना बहुत ही कठिन होता है। सारा दिन सुबह जितने बजे उठ जाओ उतने बजे से चलते चलते सारा दिन हो जाता है, फिर भी काम कम ही लगता है। तो दोनों को एक में करके मैं एक डब्बे में रख दूँगी। वीडियो अच्छी लगी।